सबी मेंबर्स को मेरा नमश्कार और रिपपलिक दे की बहुत-बहुत बढ़ाई आज रिपपलिक दे के दिन इंक नईência grammar series का मैं आखास कर रहा हूँ सिरफ members के लिए golden grammar series नाम पे नहीं जाएं इस sireez के अंदर आप जो golden grammar के rules है न गोल्डन रूल्स जो बार बार एक्जाम से पुछे गए हैं जिनके उपर पूरी ग्रामर टीक हुई है उनका में क्रेश कोर्स करने वाले हैं कोशिश करेंगे 10-12 पार्ट में पूरी सीरिस को अपने खतम करते हैं हर पार्ट के अंदर 5-6-5-6 ग्रामर रूल्स को ले करके आप फ्रीज करो और आप मुझे खुद बताओ कि इसमें क्या अरॉर है चलिए आप फ्रीज करके यतना भी डैम रोकना चाहिए रोक सकते हैं मैं तो आगे बढ़ रहा हूँ ना एक्च्वल मैं इसमें एरर देखो ना तो एरर है आर ओन दवे इस वाले पार्ट में है अब इसमें पार्ट में एरर क्यों है देखो बहुत सिंपल सा क्रिशन है पहला जो मैंने रूल रखा ना बिल्कुल सिंपल रखा है रिजन यह है इसमें आपको देखते एरर पता लग गई आपको पता लगा आर जो है वह या गलत है आर की जगह यहां पर क्या आना चाहिए अपना आज का पहला जो है रूल यह कहता है किसी भी सब्जेक्ट में आपको टू सब्जेक्ट को पकड़ता है वाप जिसके लिए लगी है न वो टू सब्जेक्ट होता है अब धीको यहां पर दो चीज़ा दिख रहे हैं आपको स्टूदेंट्स और बस अगर थोड़े भ गया है, off preparation है, preparation क्या चाहिए, एक जो object चाहिए, student बन गया, इसका object, अब यह student इसका object बन गया, तो हमारे पास इस और वर्ब के लिए सिरफ एक ही subject बचा जो की बची बस, तो student इस off का proposition का object होने कारण हमारा जो subject हुआ बस, बस के लिए हम आर नहीं, बस के लिए हम इस लगाते हैं, इस वज़े से हमारे पास यह आर की एरर बन गई यहाँ पर जो इसके प्रावलम्स देख करके वो बुलेगा है फिल लगा है ठीक है पर एक्षुल में क्या है प्रावलम्स इसका सब्जेक्ट नहीं है देखो स्पीच बनी एक सब्जेक्ट पहला एक नाउन पहला उसके बाद और प्रेपोजिशन आई प्रेपोजिशन से जुड़े हुए थी यह प्रेपोजिशन के बाद इसने दो अब्जेक्ट लिये एकॉनमी एंड कंजंक्शन और सोसाइटी तो यह दोनों जुड़े हुए सोसाइटी तो एक्षुल में बचा क्या खाली स्पीच जासा एक सब्जेक्ट बचा एक नाउन बचा जो हमारा सब्जेक्ट बन सकता है ना प्रॉब्लम ओन से जुड़ गया एकॉनमी ओफ से जुड़ गया सोसाइटी ओफ से जुड़ गया बाकी सब के सब हमारे पास जो हैं जो हैं इंगेजन है उल्ड़ेडी तो स्पीच के लिए में क्या लगाऊंगा है तो हैस बिन डिटन बाई हिंसल्फ थोड़ा सा कॉम्प सब्सक्राइब तो अब आपका rule number वना आपको समझ में आगे न true subject आपको पकड़ना है अब ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच sentences है पाँचो sentences के आप जो ना answer निकाल करके देखो true subject ढूड़ो, is, are, has, have, walk, walks इन में से देखो कौन सा लगेगा यहीं freeze कर ले, interactive session है आप कोशिश करें, यहीं पर इनके answer निकाले next sheet के अंदर मैं आपको दिखाऊंगा इनके answers को, जाकि अपने answers को match करें ना, पाँचो को चलिए, बड़ा simple सा concept था, इसको मैं answers को आपको verify नहीं करवाँगा, आप खुद भी देखेंगे, तो समझ जाएंगे, बढ़ते हैं अपने rule number 2 की तरफ, आज का पहला number rule आपने देख लिया, true subject को हमेशा identify करके ही, verb को उसके इसाब से लगाए, चलिए, अगला क्या कहता है हमारा sentence, जो आप sentence देखें पहले इसमें error को डूढ़ें आप चरिए, conjunction end की उपर यह rule based, थोड़ा confusing rule है, ध्यान से देखना आप इसको मैं कहरा हूँ, my thoughts and Mira's views, were not on the same platform, है ना actual में क्या हुआ है यहाँ पे end conjunction का use हुआ है बीच में आपको पता है, जब भी end आ जाता है राम और श्याम सीता और मीना, स्कूल और college, बीच में जब भी end लगा होता है, जहाँ जहाँ end लगा होता है, वो बन जाता है, plural subject, आप जानते हैं न अच्छे से, तो my thoughts and Mira's views वह ना, दोनों मिलकर के end conjunction लगने कारण, यहाँ आपने use कर दिया word अब यह आपने पिश्य शीट में देगा था मेरे साथ plural subjects के साथ, वह उसके जगा word यूज होता है, पर actual में इस sentence में कोई error नहीं है, अब आप यह अगला sentence देखो, उसमें error बताओ, आप इसमें सही हो, आपने end conjunction use किया है end conjunction यह कारण आपने word लगा है तो मैं no error बोलता हम, अब आप next वाला sentence देखो चलिए, अब इसमें क्या हुए, देखो एक subject आया manager, दूसरा subject आया owner, आप बाद में लगा रहा है इसने आपने, आयार, और क्योंकि बीच में end conjunction आई हुई थी, पर अगर मैं आपको कहूँ, यहां पर यह आर गलत है part three में कहरर है, इस आर की जगह आपको इस रखना है, तो आपका दिमाग यहां गूम जाएगा पस यह rule है यहां पर अपने पास, रूल यह कहता है conjunction and हमेशा plural subject नहीं बनाएगी, समर्णों पर बात को, conjunction as लगने पर हर जगह subject plural नहीं होगा, यहां manager और owner मिलने के बावजूद आप बीच में end नहीं लगाओगे, इस लगाओगे, इसका rule क्या कहता है, थोड़ा ध्यान से देखना, rule यह कहता है यह manager और जो owner है ना, store का वो एक यह आदमी है, वो manager भी है और वो owner भी है, अब देखो एक आदमी है ना, भले ही आपने end conjunction लगाई, इसकी दो designation के बारे में आपने बताया, तो actual में आपको conjunction को बीच में जो verb है, उसको इस लगाना है, singular लगाना है, आर ने लगाना, has लगाना है, have ने लगाना, समझे मेरे बात को, क्योंकि manager और owner एक ही बात है, है ना, अब देखो मिरसे अब सवाल करो के sir, हमें कैसे बता लगेगा, manager और owner एक ही है, हो सकता है, अलग अलग हो, आपने तो बूल दिया एक है, देखो इसके लिए एक rule है अपने पास, जब भी आपके पास अलग अलग होंगे ना, तो आपको उसका के दो लगा देगा वो, लगाया, और owner के आगे मैंने दा नहीं लगाया, तो मतलब मेरे पास एक ही आदमी है, सिधा सा ही rule है, ठीक है, अब इस rule को थोड़ा और extend करते हैं, मैं और थोड़ा इसकी depth में जाता हूँ, आप एक दो questions देखो, the PM and chairman of planning commission is or coming to a town, अगर आप इसको खुद करने कोशिश करो, चलिए मैं बताता हूँ, the PM and chairman है, the नहीं लगा हुआ इदर, तो मतलब दोनों एक ही आदमी है, answer होगा is, है ना, सिधा सा rule है, दोनों क्या कि दा आया, तो answer आ रहे है, एक क्या के शुरूँ वाले क्या के दो आया, तो answer is है, चलो, इसी के अंदर मैं अगर next वाले में, the PM और दो चेर्मन लिख दूँ, तो answer होगा, simple सा rule है, अब इसको मैं और extend कर रहा हूँ आगे है ना, bread and butter, increase cholesterol या increases cholesterol, सोच वाप ज़रा, चलिए, अब आप बोलेंगे सर, यहां तो दर नहीं आ रहा, यहां तो दो bread और दो butter नहीं लिखा हुआ, तो मतलब यह अलग अलग चीज़े हैं, तो bread and butter लिखा हुआ है, तो मैं यहां पर verb की plural form को use कर लेता हूँ, increase को, यह देखो, यह increase और increases में से किसको चूज करना है, plural कौन सी है, singular कौन सी है, यह आपको इस sheet से मलुम पड़ेगा, इस sheet को ना नजर अंदाज नहीं करें, देखो, increase क्यों लिखा हुआ है, यहां पर हमने, verb की उस form को use करते हैं, जिसका कि एस नहीं लगा हो, जब हमारे पास plural nouns हो, समझ के मेरे बात को bread and butter दो plural हो गए न, तो मैं यहां पर increase लिख रहा हूँ, play लिख रहा हूँ, kill लिख रहा हूँ, आपको increases याण increase में से use करना है, आप use करेंगी increases को, क्योंकि bread and butter जो है न, हमेशा साथ में आते हैं, एक single idea को बताते हैं, bread and butter नाम की single dish को, तो increase ना लगा के हम increases लगाएंगे, यह हमारा rule है conjunctions का, तो यह fix phrases हैं अपने पास, जैसे कि bread and butter है न, हमेशा singular verb उसके साथ use करेंगे हैं, अचा और देखो, time and tide, आप देखो दो चीज़े हैं, समय और तुफान, है न, weight और weights की जगर आपको choose करना हो, grammatically जाएं तो आप बोले आप time and tide लिखाओ, आप लिखेंगे weights, time and tide, weights for no one, इसी तरह से आप अगला rule देखें, इसी मतलब इसी concept के उपर, milk and fruit, अगर मैं बोलू, milk and fruit, has or have, known to be a good diet, milk and fruit को एक अच्छी diet की तरह जाना जाता है, है न, वैसे तो आपको यहीं से एक जो हैना idea मिल जाएगा, a good diet की मैं ब have always been our breakfast, तो बुझे cornflakes and milk, साथ में लिखकर के बता रहा हूँ, मैं milk में cornflakes मिला कर के मैं पीता हूँ, तो इस होज़े से मैं इसके लिए लगाँगा, has, तो यह चारपंट fix phrases है, and conjunction आने के बावजूद, आप इनके साथ singular verbs को use करेंगे, बढ़ते है, rule number 3 की तरफ, देखो ब man and woman लिखा हो, तो आप बोलोगे, word dancing, बहुत सारे लोग होगे ना, सब के सब dance कर रहे थे, पर यह बड़ा simple सा rule है, यह सीधर सीधरी बात यह करता है, कि each or every हमेशा अपने बात चाहिए, बीच में एंड conjunction आई हो, हमेशा अपने बात singular verb लेंगे, तो अगर each man and each woman की बात कर र each man and each woman is dancing या was dancing in the bar, समझ गे, अच्छा, अब यह rule यह है, each plus में नाउन और end में दूसरा नाउन लगाओ, यह every plus में नाउन और end में दूसरा नाउन लगाओ, verb आपको हमेशा singular use करनी है, दो सेंटेसी और देख लो, फटा फट इनके answer खोजो, फिर में आपको answer बताता हूँ, चलिए, every shirt, tie and jacket, was your word, was your word, क्या हैगा, every लगाओ ना, अब बीच में shirt, tie, jacket, end लगा दिया, कॉमा लगा दिया, कोई बात नहीं, आपने किस से शुरू किया sentence को, every से, मतलब हमें हर एक के बात करनी है, singular बात करनी है, was, word में से हम चूज करेंगे was को, ठीक है, each manager and worker, is or are, देख चलिए, बढ़ते हैं, अगले rule की तरफ, many, यह ऐसा rule है, ज्यादा तर लोग जिन्नोंने नहीं सीखा है ना, वो बता ही नहीं पाएंगे, मैं आपको इससा concept भी बताऊँगा, आज, ना के बर rule, ऐसा होता क्यों है, वो भी बताऊँगा, देखो, many जो है, money है, यह many देखने बात कर रहे हो, बहुत सारे, बहुत सारे लोगों में से, मैं एक आदमी की बात कर रहा हूं, एक चीज की बात कर रहा हूं, many यह का मतलब क्या होता है, बहुत सारी चीजों में से, मैं एक चीज की बात कर रहा हूं, जब मैं एक चीज की बात करूँगा, तो मेरे बाद मैंनी ये के बाद singular वह आएगी चलो example में देखते है I have been चलो पहले third वाला देखो ये first or second में थोड़ा अलग concept है वो इसके बाद अपने discuss करेंगे ठीक है sentence है बहुत सारे politicians में सबने एक-एक करके promise किया है समझ गया मेरे बात को मैंनी ये politician का मतलब क्या है बहुत सारे politician आये उन सबने individually हमारे को promise किया कि city को develop करेंगे एक-एक ने promise कि city को develop करेंगे इसलिए मैं has लगा रहा हूँ अब देखो इसी में दूसरा concept भी मैंनी ये के साथ के बाद हमेशा noun भी singular होगा इसी sentence में देखो मैंनी ये politician एस नहीं लगा इसके आगे ये ही मैं बताना जारा था आपको मैंनी ये के बाद में जो noun आ है न वो भी आपको singular रखना है एस नहीं लगाना है चलो ए पहले वाला sentence और दूसरा वाले sentence को थोड़ा साथ करो अपने हि आप खुद ट्राई करो फिर मैं आपको जो ना अप्रोच अपनी बता हूं इंटरक्टिव रखें सेशन को आई है बिन हीर मैंनी अ आप देखो टाइम और टाइम्स मुझे डिसाइड करना है मैंनी ये अलग है मतलब इसके बाद में हमेशा singular verb singular singular noun आएगा मैंनी ये के रूल है चारा नंबर मैंनी है डिफरेंटली ट्रेट करते हैं आप पॉलिडिशन के बाद तो हैस आना ही था ठीक है चलिए बढ़ते हैं अपने पांच नंबर अपना रूल है कुछ special prepositions हैं चलो मैं बाद में बताऊंगा पहले इसके अंदर एरर बताऊं जा चलिए एरर क जो prepositions है ना और ऐसी कई prepositions उनका काम क्या होता है वो कभी भी अपने से पहले आने वाले नाउन के नंबर को चेंज ने करेंगी जैसे कि यहां पे bride मतलब दुलन और breadgroom मतलब दुला बीज में prepositions लगी हुई थी तो यह जो मैं as well as जो है ना इससे पहले जो आरा था ना म पेरी वाब उसी के हिसाब से चलेगी as well as के बाद आने वाले है जो noun है जब noun है उससे कोई फरक नहीं बड़ेगा sentence की वाब पर तो the bride है ना तो इसके हिसाब से मुझे यहां पे looks लिखना है singular nouns के साथ में singular subjects के साथ में हमें पीछे हमेशा verb के s लगाना होता है present definite tense में इतना तो आप जाने गए ना टेंस की वीडियो भी देख लिए आपने तो bride के एसाब से यह looks आएगा यह bridegroom जो है ना हमारा subject नहीं बनेगा part नहीं बनेगा subject का ठीक है ना तो इस तरह से आपका part सही के अंदर error है अब देखो और यह एक अकिला नहीं है यह as well as इसके साथ में बह मतलब हमारे subject की वर्ब जैसे कोई difference नहीं है वर्ब जैसी पड़ी थी वैसी रहेगी अगर वर्ब singular थी शुरू में तो वर्ब singular रहेगी और अगर plural वर्ब थी तो वर्ब plural रहेगी example देख लेते हैं और clear हो जाएगा एक सकेंड रुख जाओ साफ करते हैं इसको चलिए question है द पहले पहले जो noun आया है जो subject आया है वह हमारा जो है जो है उसके हिसाप से वाब लगेगी government के लिए इस और आर में से इस लगेगा तो आप बोलोगे इस ठीक है तो people of this country के लिए आप कुछ भी यहां use नहीं कर रहे हो आर वार कुछ नहीं लगाना है government के हिसाप से पूरा sentence बना देना है क्योंकि बीच में as well आया जाया था चलो बढ़ देख लो many factors including education अब देखो बीच में क्या आया including मेरा sentence किसे शुरू है factors से factors के इसाप से क्या लगना चाहिए आर लगना चाहिए मान लो यहां पर including ना होता end लगा होता तो मैं वैसे भी आर लगाने वाला था कहन मैं यह चाह रहा हूं ऐसा नहीं including आ गया तो हमेशा ही जाएगा उससे पहले जो ना उन आ रहे न उसके साप से वह लगेगी factors आ रहा है तो बेशेकार लगेगा यहां पर कोई डाउट नहीं है इसके इंदर तो इस तरीके से इन सभी के बाद में कभी भी कोई नाउन आए तो उसका verb पे कोई difference नहीं आएगा अगर आपका उससे पहले वाला noun singular था तो verb singular रहे जाएगी noun plural था तो verb plural हो जाएगी simple सा concept है notes रखे हैं यह description में जाकर के इनको download कर लें 5 rules के और फिर लेके आऊंगा 5 rules अगले पार्ट के अंदर उससे पहले quiz देख लें फटा फट से 10 questions हैं आज के पाज rules के उपर ही based हैं है ना next slide में के answers हैं ठीक है answers और इन questions को ध्यान से देखो अपने questions को match करो जरूर से मुझे अपना ना score जरूर बताना description के अंदर प्लस में अगर आपको यह देखो पहला पार्ट है आपकी इच्छा से बनाने वाला हो में सब कुछ अगर आपक चाते हैं तब इसी series को continue करेंगे मेरी इच्छा ही है मैं तो नहीं चाता हूं इस तरह से किसी को पढ़ाना crash course करवाना बड़ एक्जाम नजदीक आ रहे हैं grammar videos में पूरी नहीं कर पा रहा हूं तो फटा फट से मैं crash course करवा लेता हूं ताकि आप लोग बैठने लाएको exam में 25 में से 20 numbers score करने लाएको हैना जरूर से मुझे बताना अपना feedback फिर मुलाकत लूँगा पार टू के अंदर वीक में दो वीडियो इनको करेंगे कोशिश करेंगे जिस वीक में close test या error correction कुछ और लेने मतलब कुछ और वीडियो बनानी है तब उस वीक में एक ही ले लेंगे otherwise नहीं तो दो वीडियो हर वीक में हम करने वाले हैं दूसरी वीडियो में पब्लिश करूँगा ट्यूज्टे या वेंस्टे को ठीक है मुलाकत लूँगा तब तब तक के लिए साइनिंग आउट